अब लेयर में हो क्या रहा है, एक एग्जांपल लेके चलते हैं। हुआ ये कि एक साहब यहां पर थे, चलिए मैं हूं और आप यहां पर हैं। मैंने क्या किया, मुझे आपका रिमोटली, मैं किसी और जगह बैठा हूं दुनिया के किसी कोने में, मुझे आपका आपके सिस्टम में लॉगिन करना है, रिमोट लॉगिन करना है। तो मैंने अपने सिस्टम में जो भी मेरे पास कमांड प्रॉम्प्ट था या जो भी मेरे पास तरीका था, टर्मिनल था, वहां पर मैंने टाइप किया अपना कमांड, यहां लिखा और होस्ट बता दिया। यहां पर होस्ट आप हैं, मैंने ये टाइप कर दिया। यह है application layer पे मैंने ये टाइप किया। उसके बाद क्या हुआ, transport layer, ऐसा ऐसा कोई लेयर वेयर नहीं होती, ये सब चीजें बस आपको बताने के लिए, कोई लेयरिंग वेयरिंग नहीं होती है। हम केवल ये बताना चाहते हैं कि ये आपका घर है, ये मेरा घर है, और हमारे घर के बीच में दीवार ही नहीं है, वो दीवार तय की गई है यहाँ पर। तो transport layer में टीसीपी सेगमेंट बनते हैं। ध्यान रखिएगा कि transport layer में सेगमेंट की बात की जाएगी इस जगह पे भी, जब क्योंकि ये जो तरीका कहेंगे कि आगे बढ़ रहा है, ये रिवर्स यहां होगा, जो चीज सीधी जा रही है वो यहां पीछे जाएगी, रिवर्स होगी। अब transport layer पे आए, जो मैंने कमांड वमांड जो भी लिखी थी वो बना टीसीपी सेगमेंट। टीसीपी होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, अभी आगे आएगा, मैं इसको डिटेल में बताऊंगा आपको। इंटरनेट लेयर होता है IP diagram, datagram. Internet layer पे हम बात करेंगे, यहाँ सेगमेंट की बात कर ली, यहाँ हम बात करेंगे डेटाग्राम की। किसकी बात करेंगे? डेटाग्राम की। आईपी हो गया internet protocol. Data link layer पे जब आएंगे, अच्छा जैसे मैंने कहा अलग अलग किताबों में अलग अलग, कहीं पांच लेयर है, कहीं चार, कहीं चार लेयर है TCP IP में। डेटा लिंक लेयर पे हम फ्रेम की बात करेंगे, फ्रेम। तो फिजिकल लेयर इसीलिए दोनों को कंबाइन कर दिया जाता है क्योंकि ये भी फ्रेम है, ये भी फ्रेम है, तो यहाँ पर असली बिट जो है वो बिट्स यहाँ से जाती है। तो एक एक करके बताता हूँ। लास्ट लेयर पे आपके बिट है। बिट क्या होती है? वन जीरो जीरो वन। जैसे आप प्लस फाइव वोल्ट, जब आप एक बटन ऑन करते हैं तो क्या करते हैं, वन, इसको वन कहते हैं, जब बटन बंद कर देते हैं तो उसको जीरो कहने लगते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स की भाषा में प्लस फाइव वोल्ट है तो उसको वन कह दीजिए, जीरो वोल्ट है तो जीरो कह दीजिए, और इसी को हम आपके बिट भाषा में जीरो वन कहते हैं। जीरो वन, जीरो मतलब ऑन, वन मतलब ऑफ। बाइनरी क्यों है ये? क्योंकि इसमें एक और जीरो दोनों को काउंट कर लीजिए उंगली पे, दो मिलते हैं, तो बाइनरी हो गया ये। तो ये आपकी बाइनरी हो गई, ठीक। ये जो बाइनरी बना आपका, ये बाइनरी बिट आपकी एक्चुअल वायर में ट्रांसफर होती है। वायर वायर कुछ भी हो सकता है, वायर आपका कॉपर वायर हो सकता है, कोएक्सियल हो सकता है, जो भी फाइबर हो, जिस पे भी बिट के फॉर्मेट में चीजें जा रही है। अब बिट के फॉर्मेट में चीजें गई, यहां पर जैसी बिट के फॉर्मेट में आपकी चीजें गई, ऊपर गए आप, यहां पर फ्रेम बना, यहां पर आपका फ्रेम हुआ। इस फ्रेम में कई चीजें जुड़ गई, destination MAC address, source MAC address, ethernet field, packet और बाकी चीजें। ये अभी हमको समझने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हुआ ये कि जैसे ही ये आगे बढ़ा, अगले लेयर पे गया, इसके पैकेट बन गए। अब ये पैकेट पूरा हो गया, जो मैंने आपको शुरुआत में समझाया था कि जब आप लेके आते बादाम तो ये बादाम हो गया, उसके ऊपर आप थोड़ा सा और पैकेट वैकेट लगा देते हैं, उसके ऊपर आप और थोड़ा उसकी कवरिंग कर देते हैं और फाइनली आप उसको पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ आप, आप उसको सोर्स पोर्ट डेस्टिनेशन पोर्ट, यानी एक सिस्टम में, कंप्यूटर की बात मत सुनिएगा क्योंकि कंप्यूटर हमेशा, हर चीज़ कंप्यूटर नहीं होती है, हमारे पास अलग अलग डिवाइसेस हैं, हमारे पास सर्वर्स हैं, हमारे पास अलग अलग गैजेट्स हैं, कुछ भी हो सकता है। तो इसमें एक मैक, इसका एक मैक एड्रेस होता है, होता है इसमें एक, एक तो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता है, इसका मैक एड्रेस होता है। मैक एड्रेस के अलावा इस सिस्टम में आपके एप्लीकेशन चल सकते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हो रही हैं, जिसमें आप कहेंगे बिट हो रही है तो बिट ट्रांसफर करेंगे आप, वो कहीं ना कहीं आपको मैक चाहिए होगा, मैक एड्रेस। उसके बाद आपको आईपी चाहिए होगा कि भाई आईपी सर्वर से कौन सा नंबर उठाया जाए, कौन सी चीज़ उठाई जाए, और फिर एक पोर्ट खोलना पड़ता है, उस पोर्ट के थ्रू चीज़ें जाएंगी, राइट। और यही चीज़ उल्टी यहां पर होगी इस जगह पे। हर एक लेयर को बहुत डिटेल में देखने के लिए मैं एक एक लेयर को पहले आपको थोड़ा सा समझाता हूं जो मैंने अभी डिस्कस किया। फिजिकल लेयर मतलब था सबसे लोअर लेयर, आप वायर जो कनेक्ट करते हैं ना वो फिजिकल लेयर है। तो यहाँ आपके सिस्टम के पीछे अगर जरा जाइएगा तो आपको ऐसा पोर्ट दिखाई देगा। जब ये पोर्ट पे आप कोई चीज़ कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पर एक्चुअल ट्रांसमिशन हो रहा होता है या रिसीव हो रही होती है बिट्स की, एक्चुअल बिट्स की। तो फिजिकल लेयर हो गया ये, जो फिजिकल लेयर है ये है ट्रांसीवर। ट्रांसीवर मतलब होता है ट्रांसमिशन करता है, रिसीविंग भी करता है, यानी वो सिग्नल को इधर उधर भेजता है। बिट मतलब क्या होता है, सिग्नल, जैसे मैंने आपको बताया पांच वोल्ट, जीरो वोल्ट, जो भी आप समझ पाए, ऐसा जरूरी नहीं है, एक आइडिया दिया मैंने आपको कि होता क्या है। उसके बाद आप आइए मैक पे, डेटा लिंक लेयर पे, पांच लेयर लेके चल रहा हूं इसमें। डेटा लिंक लेयर का मतलब ये है कि ये फ्रेम बनाएगा ताकि वो नेटवर्क में जा सके। तो जो मैक लेयर का काम होता है या कहें फिजिकल मैक एड्रेस का काम होता है, वो होता है फ्रेम को इधर से उधर भेजना एक सोर्स से डेस्टिनेशन। नेटवर्क लेयर पे आइए आप आईपी पे, तो नेटवर्क लेयर का काम होता है कि वो पैकेट बनाएगा, पैकेट एक जगह से दूसरी जगह भेजना है। ये आपके वर्चुअल आईपी, मैंने आपको जैसे बताया था कि हमको फेसबुक डॉट कॉम पता है, दिखता है, लेकिन कंप्यूटर को नहीं दिखता, कंप्यूटर तो नंबर चाहते हैं, तो ये आईपी एड्रेस वो नंबर है, राइट। transport layer जो होती है इसका मतलब ये है कनेक्शन पहले बने या ना बने, और उसके बाद कनेक्शन बनने के बाद चीजें आए जाएं। यहां पर कनेक्शन कर, का, का काम transport layer का होता है। मैं आपको दो तरीके के इसमें कनेक्शन बताऊंगा। application layer का काम होता है जहां पर आप बैठे हुए हैं, जहां पर आप अपने एक सॉफ्टवेयर खोल रहे हैं, आपने क्लिक डबल क्लिक पे आप एक वेब ब्राउजर खोल रहे हैं, ये सब काम हो रहा है application layer पे। application layer का जो है उसका काम ये है कि यहाँ पर अलग अलग एप्लीकेशंस हैं जिनको कम्युनिकेशन करना है। तो कम्युनिकेशन जैसे मैंने आपको बताया था फेसबुक डॉट कॉम आपने एच टी टी पी एस पे किया था और वहां से फिर वो कहीं ना कहीं जाके एफ बी पे जाके मिला था। तो ये काम यहाँ पर होता है। ये इनके मोटे मोटे तौर पे आप कहा समझ लीजिए।